इसकारन निर्बूद्धी ना हो, पर ध्यान से समझो कि प्रभू की इक्षा क्या है, क्या है प्रभू की इक्षा, आज मैं आपको प्रभू की इक्षा बता रहा हूं, क्या है प्रभू की इक्षा, प्रभू की इक्षा है, दाकरस्यमत वाले ना बनो, नशा मत करो, ड्रिंक म मत पियो गुडाकू मत करो, गुठका मत खाओ, नशा मत करो, यह प्रभु की एक्षा नहीं है कि आप नशा करो, तो क्या करो, पवित्र आत्मा से परिपूर्ण होते जाओ, क्या लिका, दाकरा से मत वाले ना बनो, क्योंकि इससे लुच्पन होता है, आप नशा करोगे, आत्मिक गीत गाया करो, और अपने अपने मन में प्रभु के सामने गाते और किर्तन करते रहो, और सदा सब बातों के लिए, हमारे प्रभु येशु मसी के नाम से परमेश्वर पिता का धनिवाद करते रहो, जब तक आप पवित्र आत्मा से परिपूर्ण नहीं है, आपक हम कड़े हैं, बाकिलग सब लोग वर्शिप कर रहे हैं, तो चलो हम भी करते हैं, हम भी वर्शिप कर लेते हैं, प्रभु का धन्यवाद करेंगे, अंदर से नहीं हो रहा है लेकिन, अंदर से नहीं हो रहा है, मुझ से हो रहा है, क्योंकि सब गारें भई अपने को भी गान कि उसके रॉंते खड़े हो जाते है उसके हिर्दे के अंदर में गुदगुदी होने लगती है और वो अंदर से वर्शिप करने लगता है अंदर से उसके वर्शिप आती है वो अंदर से इस्तूती करता है अंदर से भजन गाता है समझ में आ रहा है और आपको मैं बता दू, जो पवित्रात्मा से परिपूर है, उसका हिर्द है हम्मेशा धनेवादित रहेगा, हम्मेशा, अभाव में भी वो धनेवादित रहेगा, विरोध सताव में भी वो धनेवादित रहेगा, यातनाव में भी वो धनेवादित रहेगा, दुख में भी वो अधनेवादित रहेगा, क्लेस में भी वो धनेवादित रहेगा, हर परिस्थिती में वो धनेवादित रहेगा लेकर अगर आप पवित्राप्ना से परिपूर्ण नहीं है, पैसो का भाव आया कोसने लगे, क्लेस आया कोसने लगे, दुख आया को उसने लगे, विरोधस अताव आया बैक सलाइड हो गए यातना आई क्या मिला हमको प्रभु के पास आने से कोई मतलब नहीं है, हम छोड़ देते प्रभु को हम वापस चले जाएंगे अपने जीवन में साही नहीं है अब शरीर में है और शरीर चलता नहीं है खुदा के राज़ में, खुदा के राज़ में चलने के लिए हमको आत्मीक होना पड़ता है पवितरात्मा से परिपूर्ण होना पड़ता है कि तो को समझ में आ रहा है हलेलूया जो वेक्ति मदीरा पीता है अर्था शो दिंदी में बोलू दारू पीता है जो ड्रिंक पीता है वो नशे में आ जाता है उसको नशा हो जाता है आपने देखा है, जब वो ड्रिंक करता है ड्रिंक करने के पहले वो बहुत नॉर्मल होगा लेकिन ड्रिंक करने के बाद में वो बदल कर कोई औरी मनुष्य हो जाता है पीने से पहले वो डॉगी था लेकिन पीने के बाद में वो टाइगर बन जाता है समझ में आ रहा है कि नहीं मेरे को मालूम है इसलिए क्योंकि मैं वही से आया हूँ वो अनुभाव मेरे को मालूम है पीने से पहले हम एकदम सच्चन होते हैं पीने के बाद में फिर कौन है कौन है हम बदल कर कोई और ही मनुष्य हो जाते हैं समझ में आ रहा है लेकिन आप से पूछता हूँ अगर कोई वैक्ती आज पिया और नशे में हो गया तो क्या उसका नशा एक सब्ता तक रहेगा क्या उसके जीवन में बदलाव एक सब्ता तक रहेगा जब पिया जब तक नशा था बदलाव था उसके जीवन में लेकिन वो बुरा था उसी प्रतार से अगर आप हर दिन पवित्र आत्मा को पियेंगे पवित्र आत्मा से परिपूर्ण होंगे और वो ताजा अभिशेक पाएंगे तो शाउल के समान आप बदल करके कोई और ही मनुष्य हो जाएंगे और आप तब तक बदलेवे मनुष्य होंगे आप तब तक पवित्र होंगे आप तब तक सामर्ती होंगे दिन पवित्रात्मा का नशा करो, कितो को समझ में आ रहा है, हर दिन पवित्रात्मा का नशा करो, इन लोगों ने जब, जब ये एक चीत होकर, एक मन होकर, जब ये लोग प्रेरितों प्रात्ना कर रहे थे, तो क्या मांगे, प्रभू ऐसा वर्दान दे, कि वचन सुनाएं हि इमारों को चंगा करें जानतों क्या हुआ जब पवित्रात्मा से परिपूर्ण हो गए तो हियाओं से वचन सुनाने लगे पहला और जब आप पांच अध्याई और उसके बारा वचन में पढ़ते हैं तो वहाँ पर लिखा कि प्रेरितों के हातों से बहुत से चंगाई चिन चमतकार और सामर्थ के अद्बुद अलौकिक काम होने लग गए और प्रती दिन वो सुलेमान के ओसारे में एक चित होकर इखटा हुआ करते थे जब तक आप पवित्र आत्मा से परिपूर्ण नहीं हो जाओगे तब तक कि आपके ज्वारा आपकी मिनिस्ट्री में कोई चंगाई चिन चमतकार नहीं होने वाला कोई दुष्टात्मा नहीं निकलेगा कोई बिमार चंगे नहीं होंगे कुछ भी नहीं होने वाला आपको उसके लिए पवित्र आत्मा से परिपूर्ण होना होगा तब आपकी मिनिस्ट्री में मिरकल सोंगे आमीन इफिस्यू की पत्री में जब 19 अध्याई उसके एक चेशे सक्षम पड़ते हैं जब पॉलूस ने इफिस्यू के इफिस्यू के लोगों के सर पे हाथ रखा वे पवित्र आत्मा से भर गए और आगे लिखा कि वो अन्य अन्य भासा बोलने लगे और भविश्वानी करने लगे अगर आप पवित्र आत्मा से परिपूर्ण नहीं है आप कभी भविश्वानी नहीं कर पाओगे कई लोग बोलते हैं मैं प्रयास तो करता हूँ, करती हूँ लेकिन भविश्वानी क्यों नहीं होता मिरसे भविश्वानी क्यों नहीं होता जबकि प्रहितों के काम दूसरे अध्याय में इस पस्त लिखाए अंत के दिनों में मैं सब पर अपनी आत्मा उंडे लूँगा और तुम्हारे जबान भी भविश्वानी करेंगे तुम्हारे जबान भविश्वानी करेंगे पुर्निये भविश्वानी करेंगे स्वपन देखेंगे लिखाए लेकिन कई लोग अगर आप की बुलाइट वो नहीं है तो आप लंबे नहीं चल पाऊगे। लेकिन हर कोई आज कलीसिया भवियल कर सकती है, हर एक जन भविश्वानी कर सकता रिखा है लिखाए वचान में लेकिन उसके पहले आपको पभितरात्मा से परिपून होना है। आप दुष्ट आत्मा निकालेंगे, आप बिमारों को चंगा करेंगे, आप मिरकल्स करेंगे, अगर आप पवित्र आत्मा से परिपूर्ण है, अब आप योग के मन को परमिश्वर की ओर फेर देंगे, अगर आप येश्यू के दर्शन पाना चाहते हैं, अगर आप पुरुष के विशे में पवित्र आत्मा से परिपूर्ण होकर स्वर्ग की ओर देखा और परमेश्वर की महिमा को और येश्व को परमेश्वर के दाहिनी ओर खड़ा हुआ देखकर कहां देखो मैं स्वर्ग को खुला हुआ और मनुष्य के पुत्र को परमेश्वर के दाहि और खड़ा हुआ देखता हूँ मैंने प्रभु येशु मसी को देखा मैंने दर्शन देखा और मैंने तब प्रभु येशु मसी को देखा जब मैं नया नया विश्वासी था लेकिन बहुत आग में चल रहा था भयंकर पवित्र आत्मा से मैं परिपूर्ण था मैंने प्रभु येशु को दर्सन देखा राप के साड़े बारा बजे करीब जब मैं नैनियम से बाइबल पढ़ रहा था और मेरे को प्रभु में आयवे मात्रब चार महीने हुए थे मैंने प्रभु येशु मसी को साक्षात देखा था हालिलूया जो कवित्रात्मा से परिपूर्ण होते हैं वो नशा नहीं करते हैं जो कवित्रात्मा से परिपूर्ण होते हैं वो अन्यने भासा बोलते हैं वो हियाओं के साथ में प्रचार करते हैं वो विमारों को चंगा करते हैं वो दुष्ठात्माओं को निकालते हैं पर जो आत्मा से परिपूल होते उनका हिरत है हर परिस्थिती में धनिवादीत रहता है मसी के नाम से परमिश्वत पिता का धनिवाद करते हो मसी के भय से एक दूसरे के अधिन रहो आज सबसे बड़ा प्रॉब्लम यही है कलीश्या के अंदर सबसे बड़ा प्रॉब्लम यही है आज लोग अधिन नहीं होना चाहते कोई किसी के अधिन नहीं होना चाहता कोई किसी के जबकि वचन कहता है कि तुम भय से एक दूसरे के अधिन रहो लेकिन आज अधिनता ये बहुत कम देखने को मिलता है आज लोग अधिन नहीं होना चाहते मेरे प्रियों जानते हो प्रॉब्लम क्या इगो और इगो कहां से आता है शरीर लेकिन जो वेक्ति आत्मा से परिपून है वही कलीसिया की अधिनता स्विकार करेगा अपने अगवे की अधिनता स्विकार करेगा और अधिनता में होकर वो सेवा करेगा नम्र और दीन होकर वो सेवा करेगा याद रखो अधिन वही हो सकते हैं जो नम्र और दीन है और नम्र और दीन वही है जो पवित्र आत्मा से परिपून है कि तो को समझ में हाने